Last trading session Friday thirteen of May को हमने अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। किसी रीज़न की वजह से हम ये ट्रेड आप लोगों तक पहुंचा नहीं पाए थे, पब्लिश नहीं कर पाए थे, जो कि हम आज के दिन संडे के दिन कर रहे हैं। So thank you and I hope कि इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। Hello and welcome to the studio members. Mahindra and Mahindra को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। इसकी वॉल्यूम्स को ऑफ कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक मोटा मोटा ओवरव्यू दे देते हैं इस स्टॉक के बारे में। जब वीडियो स्टार्ट होगा तो उसके ऊपर डीप एनालिसिस करेंगे हम लोग higher and lower time frame पर, और किस सिस्टम, किस strategy के थ्रू हमने इस स्टॉक को ट्रेड किया था, entry, stop loss, target, stock selection, सब कुछ देखेंगे। जो कुछ देखिए हाईलाइटेड पॉइंट्स है वन, सेकंड जो हाईलाइटेड पॉइंट है हमारा नेक्स्ट ये टू, एंड थर्ड जो हाईलाइटेड पॉइंट था हमारा ट्रेड करने की जो जगह थी एंट्री और स्टॉप लॉस इस बीच में था। यहाँ पर देखिए स्टॉक ने किस तरह से रिएक्ट किया। जब 1 आवर के टाइम फ्रेम पर आप जाओगे, आपको याद होगा लास्ट संडे या फिर सैटरडे को हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें वॉल्यूम्स के एक बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, एक strategy के थ्रू। उसका वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में रख देंगे, आप उसको देख लीजिएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। देखिए ये वो स्ट्रक्चर्स हैं जो कि लास्ट वीडियो के सेशन में हमने आपको पूरी strategy बना करके एक साथ में आपको शेयर किया था। इसमें देखिए एक बार फिर से हाईलाइट करते हैं, तीन वॉल्यूम्स हैं। देखिए सबसे पहली volume मेरी ग्रीन कलर की है, उसके बाद में उससे ज़्यादा सबसे फर्स्ट volume ये देखिए ग्रीन कलर, उसके बाद में बेरिश, फिर बुलिश, ये सब अप डायरेक्शन में और प्राइस का भी डायरेक्शन अप में है। आगे चल करके सेम लेवल हमारा सपोर्ट बना, सपोर्ट को मार्केट ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया है। अभी 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो ये देखिए उसी रेंज से मार्केट उठ करके अप साइड की तरफ गई है। आज के दिन जब हमने इसका ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, प्राइस ने एग्जैक्ट जो अपनी ओपनिंग थी अप साइड की तरफ देखा और पूरा वन साइडेड मूव एम एन एम का रहा। एक बार इसकी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं, espresso, okay. So trade book में देखेंगे अपनी पोजीशंस एंड ऑर्डर बुक को देखेंगे। सो यहाँ पर लॉगिन करते हैं, पासवर्ड्स वगैरह अपने, okay, and login one, so one, okay login, perfect. So यहाँ से ऑर्डर बुक अपनी ओपन करते हैं और पोजीशन बुक ओपन करते हैं। सो पोजीशन बुक में आप देख सकते हो टोटल अठारह हज़ार पाँच सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे का अपना ओवरऑल आज का प्रॉफिट। एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। Perfect, eighteen thousand five hundred seventy two rupees and fifty पैसे का ओवरऑल आज का प्रॉफिट इंट्राडे के सेशन के अकॉर्डिंग है, जो कि एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल यहाँ पर आप देख सकते हो 950 क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था अपना। एंड जो बाइंग हमने की थी eight eight zero point four five पर अपनी बाइंग थी, एंड स्टॉप लॉस eight double seven point four zero का अपना स्टॉप लॉस था। एंड जो इसके अंदर हमने अपनी एग्जिट की है एट, इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं इसको भी, ओके, 895 पर हमें निकलना था, बट अपने टारगेट को हमने स्ट्रेच किया। अब इसको आगे की तरफ देखेंगे कि क्यों स्ट्रेच किया, क्या रीज़न थे। सो पोजीशन बुक ओपन कर लेते हैं। परफेक्ट, 18,000 प्लस का प्रॉफिट है। एंड आज का ट्रेड काफ़ी सिंपल सा ट्रेड रहा है, जबकि सारे के सारे स्टॉक हमारी साइडवेज पड़े रहे थे। बट ऑटो सेक्टर को जब आप देखोगे, मदरसन सोमी वगैरह हो गए और मारुति के स्टॉक्स हो गए, ये सब काफ़ी अच्छे डायरेक्शन में रहे, पूरा ऑटो सेक्टर अप में रहा है। सो आइए अभी स्टॉक्स की तरफ बढ़ते हैं, क्यों हमने ट्रेड किया है, वन बाय वन एक एक कैंडल को पकड़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। So thank you and video अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। आज के ट्रेड को समझने से पहले volume के एक स्ट्रक्चर को हमें समझना होगा, जो कि लास्ट वीडियो में भी हमने जिसका जिक्र आपसे किया था कि लास्ट वीकेंड को उस स्ट्रक्चर को हमने आप सभी लोगों के साथ शेयर किया था। Entry, exit, stop loss, time frame, किस तरह से ट्रेंड्स को एनालाइज करना है, सारी चीज़ें। वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, आप वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं। फिर भी अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो इन शॉर्ट, ये इन शॉर्ट रहेगा, और अगर डीपली समझना है उस चीज़ को तो आपको उस वीडियो तक ज़रूर जाना चाहिए। अगर आप जाते हो तो काफ़ी कुछ आप सीख सकते हो उससे। जैसे कि volume का एक स्ट्रक्चर है, ये नॉर्मल वॉल्यूम्स अपनी फॉर्म हो रही है मार्केट के अंदर। हमें जिस तरह की वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ती है, कुछ इस तरह के volume स्ट्रक्चर्स की ज़रूरत हमें पड़ेगी। कल की जो क्लास हुई थी हमारी शाम की, उसमें बहुत अच्छी तरह से इस चीज़ को हमने एक्सप्लेन किया था कि जो वॉल्यूम्स होती हैं इनका अपना क्या रोल प्ले होता है, क्या साइकोलॉजी होती है इनके पीछे के। अब जैसे फर्स्ट इनका एक रूल हम लिख देते हैं छोटा सा। अब इस एक पॉइंट को हम लोग थोड़ा जल्दी से समझते हैं। फर्स्ट वाली जो volume है विथ एनी कलर, फर्स्ट वाली volume हमारी कौन सी है? ये वाली volume. First volume with any colour, ये बुलिश भी हो सकती है, बेरिश भी हो सकती है, नॉर्मल। इनकी जो काउंटिंग स्टार्ट होती है फर्स्ट वाली volume के बाद से, यानी कि ये जो सेकंड वाली हमारी volume है इससे शुरू होती है। तो different than the first one, मतलब फर्स्ट अगर बुलिश है तो सेकंड वाली बेरिश होगी, फर्स्ट अगर बेरिश है तो सेकंड हमारी बुलिश होगी, पहली चीज़। And greater than the first volume bar, first से ज़्यादा होगी, greater than the first volume. अगर फर्स्ट हमारी कम है, जितनी भी है उससे ज़्यादा ही होनी चाहिए। हंड्रेड है तो वन, वन हंड्रेड फाइव, हंड्रेड है तो टू हंड्रेड, फर्स्ट से ज़्यादा। Third volume greater than the first volume with any colour, first volume से ज़्यादा ये जो थर्ड वाली हमारी कैंडल है, थर्ड वाली बार है volume की, ये ज़्यादा होगी मेरी फर्स्ट से, इसका सेकंड वाली कैंडल से कोई लेना देना नहीं है। थर्ड volume हमारी कैसी भी हो सकती है, बुलिश भी और बेरिश। आई होप क्लियर हुआ होगा। बहुत सिंपल, बहुत ईजी टू यूज लैंग्वेज में हम आपको समझा रहे हैं। अभी अगर इत-, इतने में भी अगर समझ में नहीं आता है तो वीडियो को एक दो बार देखिएगा, बहुत सिंपली आपको समझ में आ जाएगी सारी। तो ये तो एक स्ट्रक्चर है जो कि हम फिर से बोल रहे हैं, इसके ऊपर एक वीडियो हमने बना रखा है, आप उसको देख ज़रूर लेना एक बार अगर इस चीज़ को आपको समझना है। ये तो volume हो गई। यहाँ पर जो टाइम फ्रेम हम यूज़ कर रहे हैं अपना फोर आवर का हमारा टाइम फ्रेम है। यहाँ पर जो टाइम फ्रेम अपना यूज़ कर रहे हैं वन आवर का हमारा टाइम फ्रेम है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर ही हम इसको देख रहे हैं। अब यहाँ पर जो भी मेरा प्राइस होगा, हम जस्ट उनके हाइस को मार्क करेंगे पोजीशन को देखते हुए। पोजीशंस की इंपॉर्टेंस हमेशा बनी रहेगी। हाइस और लोस को हम मार्क करेंगे। अब ये जो लेवल्स हैं हमारे ना, यही सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस का काम करेंगे। एंट्रीज और स्टॉप लॉसेस लगाने की जो जगह होंगी हमारी, इसी लाइन से ही सब कुछ होगा। अब जो एंट्री एंड स्टॉप लॉसेस की जो जगह होंगी, पॉइंट्स होंगे, वो ये वाले होते हैं।
हमें जो ट्रेड
हमें यहीं से सारी चीज़ें देखनी है, एंट्री और स्टॉप लॉस वगैरह। सिंपल सी चीज़, हम इसको एक बार और से क्लियर करते हैं। वन आवर का टाइम फ्रेम हमको लेना है। स्ट्रक्चर्स आपको ये याद रखना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और नहीं तो फिर एक बार में जैसे ध्यान से देख रहे हो तो ये सारी चीज़ें मन में छप जाती हैं। आप एक बार दो बार प्रैक्टिस करोगे तो फिर दोबारा देखने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं।
ये कुछ दो तीन रूल्स हैं, इनको आप याद रख लेना, क्लियर है। तो ये पूरा का पूरा आप स्ट्रक्चर देखोगे, उसके बाद में जब ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाओगे चार्ट के ऊपर आपको ये सारी चीज़ें देखनी है। जितना ईजिली हम लोग ड्राइंग ड्रॉ कर देते हैं, एक्चुअली मार्केट उतना ईजी नहीं होती है। हमें समझना होता है, प्रैक्टिस करनी होती है, टाइम एक्सपेंड करना होता है, उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना होता है, तब जाकर के charts को हम थोड़ा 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 करके लास्ट में फिर समझ पाते हैं, इतना समझ पाते हैं कि उसके ऊपर हम रियल मनी के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। हर बार हम ये सारी चीज़ें आप लोगों से बोलते हैं कि लोग यहाँ पर आते हैं, निफ्टी, बैंक निफ्टी, कुछ भी, वो ऑप्शंस में जाएंगे और ट्रेड करेंगे। अभी पहला ही दिन है या फिर एक महीना एक हफ्ता ही हुआ हुआ है उनको मार्केट के अंदर एंटर किए, लेकिन बस कहीं से सुन लिया है कि ऑप्शंस के अंदर बड़ा प्रॉफिट होता है, आए और तुरंत वो ऑप्शंस में चले गए, जिससे कि क्या होता है बहुत बड़े स्तर पर लॉस करते हैं, अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारते हैं, बढ़ ही नहीं पाते आगे, जहां थे खड़े थे वहीं खड़े रह जाते हैं। इसके आगे फिर उनको लगता ही नहीं कि मार्केट है, ये तो सब जुआ है, ये गैम्बलिंग होती है, कुछ नहीं होता है, सिर्फ पैसा लूटा जाता है। स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़िए, कब क्या करना है ये मालूम होना चाहिए आपको। मार्केट में कोई ये सब कुछ नहीं बताता है। ऑप्शंस आपको ब्रोकर भी नहीं बोलेगा कि आप ऑप्शंस, आप स्टॉक्स के ऊपर काम करो, वो यही बोलेगा कि आप ऑप्शन पर आओ, क्योंकि वहां पर लॉस करने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आप लॉस करोगे तब तो ब्रोकर और बाकी के बड़े प्लेयर्स प्रॉफिट करेंगे ना। तो ये चीज़ें मार्केट में निकाली नहीं जाती हैं। जो एक्चुअल जो नॉलेज होती है आपको खुद अपना एफर्ट लगाना पड़ेगा, तब जाकर के आप मार्केट की एक्चुअल नॉलेज तक पहुंचोगे। अदरवाइज बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई हैं। अगर हमेशा आप profit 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 के बारे में सोचोगे, आप नॉलेजेबल नहीं बन पाओगे। प्रॉफिट को एक साइड में एक, एक तरफ साइड रख करके आप मार्केट के बारे में सोचना शुरू करो, आपको बहुत अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी। बातों में कुछ ज़्यादा ही स्ट्रेच कर रहे हैं, बट समझने की कोशिश कीजिएगा। अभी बढ़ते हैं अपने एनालिसिस की तरफ। अब ये एम एन एम का ट्रेड है। टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने मेरा ज्वाइन नहीं किया तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। बहुत बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम इतना एक्टिव नहीं रह पाते हैं, बट टेलीग्राम पर हम रोज़ के रोज़ ट्रेड करते हैं तो नहीं करते हैं तो वहाँ पर अपडेट करते रहते हैं। जैसे कल एम एन एम का चार्ट हमने ट्रेड किया था तो एम एन एम के स्टॉक्स भी दे दिए वहाँ पर। जब हम निकले थे तो प्रॉफिट्स का स्क्रीनशॉट भी हमने आप सभी लोगों के साथ शेयर किया और जो चार्ट की मार्किंग्स थी वो भी हमने शेयर कर। अब यहाँ पर देखिए, जैसे जो स्ट्रक्चर अभी हमने आपको बताया, बार बार हम कह रहे हैं पोजिशनिंग, पोजिशनिंग की ज़रूर ध्यान रखना है, पोजीशन को हमेशा देखते रहना है। कल काफ़ी अच्छा डिस्कशन हुआ था क्लास के अंदर जब हम पोजीशन को देख रहे थे। अभी अगर समय मिलेगा तो अपने इसी वीडियो में क्लास की वो छोटी सी रिकॉर्डिंग हम शेयर कर देंगे आप लोगों के साथ। कोशिश करेंगे अगर वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हुआ तो। अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स, सिंपल सी चीज़ आप यहाँ पर ये देखना, देखिए ये जो स्ट्रक्चर मेरा बना हुआ है, आप सिर्फ इसको देखो, ये volume कम है, फर्स्ट अपना रूल कैसी भी हो सकती है, बुलिश और बेरिश, बट सेकंड डिफरेंट होनी चाहिए फर्स्ट से और ज्यादा होनी चाहिए फर्स्ट। थर्ड कलर कैसा भी होगा बट फर्स्ट से ज्यादा होना चाहिए जो volume. तीनों चीजें क्लियर हो रही हैं। हम इन तीनों ही कैंडल्स में प्राइस ने जो भी हाइज लगाए होंगे और जो भी लोज लगाए होंगे हम उसको मार्क कर लेंगे। ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट, समझ में आ रहा है ना। यहाँ पर हाइज एंड लोज को मार्क कर, सिंपली हम हाई को मार्क कर लेंगे और लो को मार्क। हमने इतनी ही चीज यहाँ पर मार्क। अब देखिए प्राइस में हमने आपको लास्ट वीडियो में बोला था कि अगर किसी भी स्टॉक को हम ट्रेड कर रहे हैं उसके ऊपर हम लेवल्स को मार्क करें, वॉल्यूम्स देख रहे हैं, हमने कुछ प्राइस को नहीं देखा है, सिर्फ हमने वॉल्यूम्स को देखा, बट इन वॉल्यूम्स ने ही हमको एक सही सपोर्ट और सही रेजिस्टेंस तक ले जाकर के छोड़ दिया। अब जब हम बोलते हैं सही सपोर्ट और सही रेजिस्टेंस, तो इस चीज़ को आप लोगों को समझना पड़ेगा, ये सही सपोर्ट और सही रेजिस्टेंस क्या। आप जब धीरे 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 करके प्रैक्टिस करते रहोगे तो गलत ड्रॉ करोगे, सही ड्रॉ करोगे, गलत ड्रॉ करोगे, सही ड्रॉ करोगे, तो उस इस पूरी मेहनत है इसमें एक जगह निकल करके आती है कि जब हम ड्रॉ करते हैं तो इस तरह से जब हम ड्रॉ करते हैं तो कहीं ना कहीं हम सही जगह पर पहुंचते हैं, और अगर जब हम ये इस तरह की गलतियां कर देते हैं तो कुछ ना कुछ हमसे मिस्टेक हो जाती हैं। अभी मिस्टेक्स आपको खुद फाइंड करनी पड़ेंगी अपनी। यहाँ पर देखिए मार्किंग थोड़ी सी गलत हुई है, ये वाली मार्किंग अपनी इस ग्रीन कैंडल का लो और इस ग्रीन कैंडल का अपना हाई की फिलहाल कोई वैल्यू, अ, हम लोग नहीं लेंगे, हम जस्ट यहाँ पर लो चलिए मार्क करते हैं तो दोनों को ही मार्क, ये हमने मार्क। कभी भी कोई भी लाइन हम ड्रॉ करते हैं तो हम यही समझ के करते हैं कि प्राइस इन फ्यूचर जाकर के उस लाइन के पास से आपका सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेगा, मतलब फ्यूचर में प्राइस हमारा हमारे इस लेवल से कुछ ना कुछ रिएक्ट करेगा। हम कुछ ऐसा ही सोचते हैं जैसा कि यहाँ पर होता भी है, हुआ है। अब इन फ्यूचर अगर करेगा तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने ड्रॉ कर दिया, अब क्योंकि आपने ड्रॉ किया इसलिए फ्यूचर में काम करेगा, नहीं, इस चीज़ को हमें बैक टेस्ट करना होगा। बैक टेस्ट का मतलब थोड़ा सा आगे पीछे हम लोग झांक लेंगे कि ऐसा तो नहीं है हमने अभी तो ड्रॉ कर लिया है लेकिन पास्ट में मार्केट ने वहां पर रिएक्ट ही नहीं किया। अब जिस तरह से मार्केट रिएक्ट करती है यहाँ पर कुछ कंफर्मेशन होते हैं कि हाँ आपकी लाइंस ने रिएक्ट किया है। वॉल्यूम्स के अपने स्ट्रक्चर्स होते हैं और प्राइजेस के अपने स्ट्रक्चर्स, इनको देखना होगा। अभी इस एक पॉइंट के ऊपर हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे। सिर्फ इतना समझ लीजिए कि प्राइस ने इस वाले लेवल पर भी बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट किया है। अब बारी आती है आगे, आवरली टाइम फ्रेम पर हम लोग हैं। अब आवरली टाइम फ्रेम पर प्राइस को थोड़ा सा रीड कीजिए, देखिए क्या हुआ। यहाँ पर जैसे ही मार्केट हमारी आ रही है, देखिए अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट किया यहाँ से, प्राइस बना अप साइड की तरफ हमारी कौन सी कैंडल निकली है, ये वाली कैंडल, मतलब हमारी इस पूरी रेंज को दो बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल ने ब्रेक किया। हम इसका हाई मार्क कर लेंगे। अब हाई के पास से देखिए मार्केट ने क्या किया है, जो नौ बजकर पंद्रह मिनट की कैंडल है टेंथ ऑफ मई की, इस चीज को समझते चलिएगा, टेंथ ऑफ मई की नाइन फिफ्टीन की जो कैंडल है हमारी, इसने हमारी रेंज को ब्रेक करने की कोशिश की, बट प्राइस हमारा उस दिन मतलब टेंथ ऑफ मई को बाहर नहीं निकला है, अपनी रेंज के अंदर ही आकर के देखिए इसने क्लोजिंग कर दी। यहाँ पर मार्केट हमारी क्लोज हो गई, मतलब वापस प्राइस हमारा हमारी इस रेंज के अंदर ही आकर के क्लोज हो गया। तो 10 तारीख को प्राइस हमारा अप साइड की तरफ इसने जाने की कोशिश की, बट प्राइस हमारा अप साइड में नहीं गया और वापस हमारी वो रेंज के अंदर आकर के क्लोज हो गया। अब 10 को डाउन साइड की तरफ क्लोज हुआ, 11 को भी प्राइस हमारा हमारी रेंज के अंदर ही रहा और ट्वेल्थ को प्राइस ने मेरी रेंज को ब्रेक कर दिया। ये देख पा रहे हैं ना, lower low lower high, lower low lower high. सभी लोग थोड़ा थोड़ा इसके बारे में जानते हैं, लेकिन कैसे यूज़ करना है इसको, किस तरह से एक ट्रेड में, एक प्रॉफिटेबल ट्रेड में इसका यूज़ किया जाएगा, ये कुछ वो पॉइंट्स होते हैं, अगर आप ड्रॉ करना सीखो तो बहुत हेल्प करेंगे आप। सिंपली यहाँ पर देखिए आपको लोअर लोस और लोअर हाइज लगते हुए दिख रहे हैं। क्लियर है? मतलब कि टेंथ ऑफ मई को प्राइस ने आपकी रेंज को ब्रेक करने की कोशिश की, बट ये वाली जो ग्रीन कैंडल है प्राइस इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया और फिर सीधे ही नीचे गिर गया और अपनी इस वाली रेंज के अंदर आकर के ट्रेड कर, समझ पा रहे हैं? और फिर देखिए बारह को जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया है तो इसके अंदर वॉल्यूम्स देखिए, volume के स्ट्रक्चर्स कितने हैवी बने हैं, मतलब हैवी volume के साथ प्राइस ने हमारी इस रेंज को, लेवल को ब्रेक किया डाउन साइड की तरफ। बारह की बात थी ये, यहाँ तक क्लियर है? मतलब कि ये लेवल कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंस दिखा रहा है हम लोगों को। और अब बारी आती है हमारी मतलब थर्टीन्थ ऑफ मई, जिस दिन हमने इसको ट्रेड किया eight seventy eight point four zero. अब चलते हैं हम लोग सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। यहाँ पर इस वाली लाइन को हम लोग डिलीट कर देते हैं। ये समझ रहे हैं ना हमने क्यों ड्रॉ की थी, अभी हम इसको डिलीट करते हैं क्योंकि आगे इसका कोई काम है नहीं। और अप साइड में इस वाली लाइन को हम लोग रहने देते हैं। अब आते हैं सीधे फाइव मिनट्स के फाइव मिनट में देखिए हम तीन कुछ हाईलाइटेड पॉइंट्स ड्रॉ करेंगे जो कि अभी हमने शुरुआत में किए थे। वन टू और यहाँ पर देखिए मार्केट क्या कर रही है, सेम स्ट्रक्चर्स फॉर्म हो रहे हैं, एक हाई और अगेन मार्केट हमारी उस लेवल के अंदर आकर के ट्रेड कर रही है, है ना। और फिर उस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया गया, मतलब एक लेवल के अंदर आकर के ट्रेड कर रही है और जिस लेवल के अंदर है उस लेवल को प्राइस ने डाउन साइड की तरफ विद volume, अभी आवरली पर देखा ना हम लोगों ने कि किस तरह से उस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया गया। और यहाँ से फिर देखिए प्राइस हमारा उसी लेवल के अंदर चला गया जिस लेवल को ब्रेक करके मार्केट नीचे की तरफ गिरी थी। अब क्योंकि मार्केट इसके नीचे गिरी है तो ये सपोर्ट है और प्राइस हमारा हमारे उस सपोर्ट के ऊपर आकर के ट्रेड कर रहा है। सुनने में देखने में ऐसा लग रहा होगा ना बड़ा टफ है, एक्चुअली इतना टफ नहीं है। आप जब इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे ना, इससे ईजी आपको कुछ नहीं लगेगा। अब ईजी के नाम पर तो देखिए इतनी सारी चीज़ें मार्केट में ना, फलाना क्रॉस ओवर हो गया, इधर से आर एस आई हमारा है, बॉलिंजर बैंड, मतलब तरह तरह के इंडिकेटर्स वगैरह, करिए काम उसके ऊपर। क्या होता है लास्ट में लॉस पे ही निकलोगे आप। आसान तो होता है बहुत ट्रेड करने में, लेकिन अब जो सबसे ज़्यादा चीज़ें आसान है जिसको बहुत ज़्यादा लोग दे रहे हो, लोग किसको देखते हैं सबसे ज़्यादा कि जो आसान हो वो बताओ, ये सब हमको समझ में नहीं आता, दिमाग लगाना पड़ता है, तो वो आसानी की तरफ भागते हैं। अब आसान चीज़ हर आदमी यूज़ कर रहा है, इसीलिए तो बोलते हैं ना कि नाइन्टी परसेंट ट्रेडर फेल है। क्यों? क्योंकि नाइन्टी परसेंट ट्रेडर यही चाह रहा है कि आसानी से हमको मिल जाए, ये तो सब बहुत टफ है, ऐसे कैसे काम होगा, देखो कोई इंडिकेटर ही नहीं है या कुछ सेंस बन रहा है कि ट्रेड करने का, कैसे ट्रेड हम एग्जीक्यूट करेंगे। कॉमन सेंस लगाइए, थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिए, इससे आसान कुछ नहीं मिलेगा। प्राइस देखिए यहाँ से अप साइड की तरफ टर्न हुआ, मतलब कि जिस लेवल को यहाँ से बार बार जो हमने ड्रॉ किए लेवल, ये सपोर्ट पॉइंट्स हैं, ये सपोर्ट पॉइंट है, ये सपोर्ट पॉइंट है, और मार्केट अगेन हमारी थर्टीन्थ को उसी सपोर्ट पर गई है, इस वाली जगह। अब यहाँ पर देखिए क्या समझ में आ रहा है ना, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर। अभी हमने क्या किया है, सिर्फ हायर टाइम फ्रेम पर अपनी एनालिसिस की है। अब बारी आती है यहाँ पर एंट्री की कि हमने एंट्री कैसे ली। प्राइस ने जैसे ही नाइन फिफ्टीन का हाई ब्रेक किया, जैसे ही नाइन फिफ्टीन का हाई अपसाइड की तरफ ब्रेक हुआ था विद volume, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉस जो हमने अपने लगाए थे नाइन एटीन की कैंडल के लो के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाया। अब ये नाइन एटीन का अपना एक अलग सिग्निफिकेशन होता है। सेकेंड वाली जो हमारी कैंडल है जिसने हमारा लो लगाया है, इसके नीचे प्राइस का आना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है। मुश्किल तो यहाँ से जिस तरह से कंफर्म करके प्राइस अप साइड की तरफ गया है, नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर भी आना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन बफर दे करके हम लोग लगाते हैं। जो अपना स्टॉप लॉस हमने लगाया था कल के दिन 877.25, कुछ यही वाली रेंज थी जहाँ पर अपना स्टॉप लॉस हमने अपना पुट किया था। और जो टारगेट्स हमने लगाए थे अपने 895 सबसे पहला हमारा टारगेट था, और 895 के बाद में जो हमारा दूसरा टारगेट था वो था 900 रुपीज़ का। ये वाली जो लेवल आप देख रहे हो जो अपसाइड में ड्रॉ किया है ना, तो प्रॉफिट्स जो हमने बुक किए थे अपने 900 पर ओवरऑल प्रॉफिट्स हमने बुक कर लिए थे। ये मेरा स्ट्रेस्ड टारगेट था, 895 हमारा रियल टारगेट था। ओवरऑल ये अपना सेटअप था eight hundred point eight eight zero point four zero, ये अपना एंट्री का पॉइंट क्लियर है। तो ओवरऑल ये अपना पूरा सेटअप था ट्रेड एग्जीक्यूट करने का। जिस वीडियो क्लिप के बारे में हम आपको बता रहे थे, फिर कभी किसी वीडियो में हम वो क्लिप आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है एंड आज इस वीडियो को हम यहीं पर अपना ख़त्म करते हैं, क्लोज करते हैं। आई होप कि इससे ज़रूर आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL अपना ज्वाइन कर सकते हो। जितना भी हो सकता है, जब भी हमें ज़्यादा कन्विक्शन होता है तो उस दिन हम स्टॉक्स को शेयर कर देते हैं ग्रुप में, और जो भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक हमें पहुँचानी होती है वो अपने TELEGRAM CHANNEL के माध्यम से हम पहुँचा देते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। एंड अब हम लोग अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि मंडे को। तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.